हाय, कैसे हैं आप? मैं हूं डॉक्टर शिखा और आज के वीडियो में हम बात करेंगे अपनी पर्सनालिटी को अट्रैक्टिव बनाने से रिलेटेड, क्योंकि जिस पर्सन की पर्सनालिटी अट्रैक्टिव होती है ना, उस पर्सन की नेचुरली ही लोग ना ज़्यादा वैल्यू करने शुरू करते हैं, उसकी बात को ज़्यादा सीरियसली सुनते हैं और ज़्यादा से ज़्यादा लोग उनके फ्रेंड्स भी बनना चाहते हैं। मगर Attractive Personality का मतलब ये नहीं होता कि कोई दिखने में बहुत ज़्यादा सुंदर है, उसका कॉम्प्लेक्शन बहुत फेयर है, वो बहुत स्लिम है। ये सब जो है ये फेक डेफिनेशन होती है Attractive Personality, क्योंकि Attractive Personality का कोई पर्सन दिखने में कैसा है, उसके फेशियल फीचर्स कैसे हैं, उसका कॉम्प्लेक्शन कैसा है, उससे कोई भी रिलेशन नहीं होता। वो सिर्फ एक फेक ब्रांडिंग होती है जिससे कि हम ज़्यादा से ज़्यादा प्रोडक्ट्स खरीदें, हम जैसे हैं उसको एक्सेप्ट ना करें और हम कुछ और बनने की कोशिश करते रहें। तो Attractive Personality एक्चुअली वो होती हैं जो इंटरनली और एक्सटर्नली कुछ ऐसा ग्लो करती हैं, जिनका ऑरा ऐसा होता है कि people are naturally attracted towards them. तो Attractive Personality का मतलब ये नहीं होता कि हम दिखने में कैसे हैं, बल्कि किसी पर्सन का अट्रैक्टिव होना या ना होना इस बात पे डिपेंड करता है कि वो फील कैसा करता है और वो खुद को कैरी कैसे करता है। तो यानी जो भी बातें मैं इस वीडियो में शेयर करने वाली हूँ वो हमको इंटरनल और एक्सटर्नल दोनों लेवल पर एक Attractive Personality बनाएंगे। मगर वीडियो शुरू करने से पहले इनकेस आप मेरा ये फेस आज पहली बार देख रहे हो ना, तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल पे क्लिक ज़रूर कर देना। मैं इस चैनल पे ऐसे ही वीडियोस अपलोड करती हूँ जो हमारी क्वालिटी ऑफ लाइफ को इम्प्रूव करके हमें हमारे हायर सेल्फ से कनेक्ट कराने में सपोर्ट करते हैं। So without any further delay let's begin. तो जो सबसे पहली क्वालिटी हमको डेवलप करनी है एक अट्रैक्टिव वुमेन बनने के लिए, वो ये है कि हमको ना खुद को समझना शुरू करना है। खुद को समझना इन द सेंस कि मेरा बॉडी टाइप क्या है, मेरे ऊपर कौन सी ड्रेसेस ज़्यादा सूट करती हैं, कौन सी ड्रेसेस में ज़्यादा मैं कंफर्टेबल फील करती हूँ, आ, कौन सी ड्रेसेस में मैं अपना बेस्ट फील करती हूँ, किस तरह की एक्सेसरीज मुझ पे सूट करती हैं, किस तरह का हेयर स्टाइल मुझ पे ज़्यादा सूट करता है, कौन से लिप शेड्स हैं जो मुझ पे ज़्यादा सूट करते हैं, जिनमें कि मैं अपना बेस्ट फील करती हूँ, वो हमको आइडेंटिफाई करने हैं ताकि हम अपना खुद का एक स्टाइल फॉलो कर पाएँ जिसमें कि हम अपने बेस्ट लगे। जब हम वो स्टाइल फॉलो करते हैं ना जिसमें हम खुद को बेस्ट फील करते हैं, तो वो हमारी पर्सनालिटी को नेचुरली अट्रैक्टिव बनाता है। जब तक हम दूसरों को कॉपी करते रहते हैं ना, तब तक हम अंदर से बेस्ट नहीं फील कर पाते, क्योंकि हम इस कंफ्यूजन में ही रहते हैं कि अब क्या करूं, अब क्या करूं, पता नहीं मुझ पे क्या सूट करेगा। तो इसलिए हम इनर लेवल पे खुद को समझने से पहले ना अपने आप को एक्सटर्नल लेवल पे समझना शुरू करें और खुद की एक स्टाइल स्टेटमेंट डिफाइन करें। नेक्स्ट क्वालिटी जो हमको डेवलप करनी है अपनी पर्सनालिटी को अट्रैक्टिव बनाने के लिए, एक अट्रैक्टिव वुमेन बनने के लिए, वो ये कि हमको अपने पोस्चर पे वर्क करना है। हमारा पोस्चर जितना स्ट्रेट होगा ना, उतने हम कॉन्फिडेंट अपीयर होंगे, और जितने हम कॉन्फिडेंट अपीयर होंगे उतनी हमारी पर्सनालिटी अट्रैक्टिव लगेगी।
हमारा पोस्चर अगर इस तरीके से होगा कि हमारे शोल्डर्स बिल्कुल बेंड है, हम ऐसे नीचे देख रहे हैं, इस इस तरीके से देख रहे हैं सबको, तो उससे क्या होगा, हमारी पर्सनालिटी Attractive नहीं लगेगी ना, कोई ध्यान ही नहीं देगा ऐसी पर्सनालिटी की तरफ। फिर चाहे किसी आप इंटरव्यू में जा रहे हो या फिर किसी फ्रेंड सर्कल में जा रहे हो, सबको हमारी पर्सनालिटी वीक लगेगी। ऐसे में हम Attractive Women कैसे बनेंगे? तो हमको अपना पोस्चर जो है, अपनी बैक जो है वो स्ट्रेट रखनी है। और इसका तरीका मैंने बहुत बार बताया है, ये हम चेक करते रहें कि अपने जो शोल्डर्स हैं हम उनको थोड़ा सा ऊपर करें, रोल करके पीछे लेके जाएं, फिर हम उनको नीचे छोड़ दें। इस तरीके से हमारी जो बैक है जब वो स्ट्रेट रहती है ना, तो हमारी पर्सनालिटी नेचुरली Attractive लगती है। थर्ड, हमको ना अपने स्ट्रेस लेवल्स को चेक में रखना है, क्योंकि हम कितने ही Attractive दिखने में लग रहे हो ना, लेकिन अगर हमारे इनर वर्ल्ड में केओस है, स्ट्रेस चलता जा रहा है किसी बात का, तो उससे क्या होगा, हमारी हेल्थ पे इसका इम्पैक्ट होगा, हार्मोनल इम्बैलेंस होने शुरू हो जाएंगे, तो उस सब का असर धीरे धीरे ना हमारी पर्सनालिटी पे दिखना शुरू हो जाएगा। और ये ना हर कोई बहुत क्लियरली देखकर डिफरेंशिएट कर सकता है कि कौन सा पर्सन है जो बहुत ओवर थिंकिंग करता है, जो बहुत ज़्यादा स्ट्रेस लेता है, और कौन सा पर्सन ऐसा है जो स्ट्रेस फ्री रहता है, हैप्पी हैप्पी रहता है। तो जो लोग हैप्पी हैप्पी रहते हैं, स्ट्रेस फ्री रहते हैं, उनकी पर्सनालिटी नेचुरली Attractive लगती है। तो हमको अपने स्ट्रेस लेवल्स को चेक में रखना है, सिर्फ पर्सनालिटी को Attractive बनाने के लिए नहीं, बल्कि अपनी हेल्थ के लिए भी, क्योंकि स्ट्रेस कभी भी किसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन नहीं होता, बल्कि स्ट्रेस हमारी प्रॉब्लम सॉल्विंग की जो एबिलिटी है ना उसको भी ख़त्म कर देता है। तो हमको प्रॉब्लम को सॉल्व करने पे फोकस करना है, स्ट्रेस पे फोकस नहीं करना। तो जो प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच होती है ना, वो भी हमारी पर्सनालिटी को नेचुरली Attractive बनाती है। और एक जो क्वालिटी हमने स्कूल में डेवलप कर ली होती है, जो हमें स्कूल में सिखाए जाते हैं गुड मैनर्स, एटिकेट, वो बड़े होते होते हम ना स्कूल में ही छोड़कर आ जाते हैं। लेकिन अगर हम उन गुड मैनर्स को फॉलो करते हैं ना, प्लीज़ कहते हैं, thank you बोलते हैं, जो एटिकेट होते हैं, डाइनिंग एटिकेट होते हैं, सोशल मीडिया एटिकेट होते हैं, किसी के घर हम जा रहे हैं तो क्या रूल्स फॉलो करने चाहिए, उन सबको जब हम फॉलो करते हैं ना, तो नेचुरली हमारी जो पर्सनालिटी होती है वो अपीलिंग लगती है, वो Attractive लगती है। क्योंकि हम कैसा दिख रहे हैं ना, उससे ज़्यादा हमारी पर्सनालिटी के बारे में हमारा बिहेवियर, हमारे एक्शंस लोगों को बताते हैं। तो इसीलिए कुछ अगर हम एटिकेट फॉलो करेंगे तो उससे भी हमारी पर्सनालिटी नेचुरली Attractive लगेगी। एटिकेट से रिलेटेड मैं पहले भी वीडियोस अपलोड कर चुकी हूँ, उनका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन में और आई बटन में आपके साथ शेयर कर दूंगी, तो आप उन वीडियोज़ को जाकर ज़रूर देखना, क्योंकि जो एक वेल मैनर्ड पर्सनालिटी होती है ना, वही एक्चुअल में Attractive Personality होती है। तो अब बात करते हैं मेकअप की। अब मैं ये नहीं कहूँगी कि हमें मेकअप नहीं करना चाहिए, हमारी जो नेचुरल ब्यूटी होती है वही Attractive होती है, क्योंकि रियलिटी में हम सबको मेकअप करना अच्छा लगता है, हमें अच्छा फील होता है मेकअप करके। लेकिन अगर हम चाहते हैं हमारी पर्सनालिटी को Attractive बनाना और हम Attractive Woman बनना चाहते हैं ना, तो हमको मिनिमल मेकअप यूज़ करना चाहिए और साथ ही साथ एक्सेसरीज भी हमको मिनिमल यूज़ करनी है। अगर हम बिल्कुल बप्पी लहरी बनकर घूमेंगे ना, या फिर हम बहुत ही ज़्यादा डार्क मेकअप करके घूमेंगे, तो उससे क्या होगा, हमारी पर्सनालिटी Attractive नहीं लगेगी, वो बहुत अननेचुरल लुक लगती है।
जितनी नेचुरल लुक रहेगी, जितना नेचुरल मेकअप होगा, उतनी ही ज़्यादा पर्सनालिटी Attractive लगती है। हाँ, जब हम कोई मैरिज अटेंड करने जा रहे हों, कोई ऐसा फंक्शन अटेंड करने जा रहे हों, तो वहाँ पर हम कभी कभार हैवी मेकअप कर सकते हैं, लेकिन रूटीन में हमको अपना मेकअप जितना हो सके लाइट रखना चाहिए, क्योंकि जितनी नेचुरल हमारी लुक लगती है, जितना नेचुरल हमारा मेकअप होता है ना, उतनी हमारी पर्सनालिटी Attractive लगती है। पर्सनालिटी की बात हो रही है तो ऑब्वियस सी बात है कि बॉडी लैंग्वेज की भी बात होगी। तो जितनी हमारी कॉन्फिडेंट बॉडी लैंग्वेज होगी ना, उतनी हमारी पर्सनालिटी Attractive लगती है। लेकिन जितनी हमारी बॉडी लैंग्वेज ओवर कॉन्फिडेंट होगी ना, उतनी ही ज़्यादा हमारी पर्सनालिटी अनअट्रैक्टिव लगती है, उतना ही हमको लोग रेजिस्ट करना शुरू कर देते हैं। क्योंकि कई बार हम ना कॉन्फिडेंस के चक्कर में ओवर कॉन्फिडेंस शो करना शुरू कर देते हैं, हम अपने आप को दूसरों से ज़्यादा सुपीरियर प्रेजेंट करना शुरू कर देते हैं, हम बात बात पे आइज़ रोल कर रहे होते हैं, या फिर हम बात बहुत अलग स्टाइल में करना शुरू कर देते हैं कि सब लोग बात हिंदी में कर रहे हैं वहाँ पे सारे, हमको भी हिंदी आती है, लेकिन अननेसेसरी हम बीच में इंग्लिश अपनी आ, सुनानी शुरू कर देते हैं कि सबको शो ऑफ करूं कि देखो मैं तुमसे कितनी ज़्यादा सुपीरियर हूँ। या फिर कभी-कभी बात करते हुए च्युइंगम चबाते रहते हैं, या बीच-बीच में बात को काटते रहते हैं ये शो ऑफ करने के लिए कि मुझे ज़्यादा नॉलेज है। तो अगर हम ओवर कॉन्फिडेंस शो करेंगे ना, तो भी हमारी पर्सनालिटी Attractive नहीं लगेगी। और अगर हम अननेसेसरी बॉडी मूवमेंट्स करते जा रहे हैं, अपना पैर हिलाते जा रहे हैं, या फिर फ़ोन में देखते जा रहे हैं, इधर उधर देखते जा रहे हैं, तो उससे भी हमारी पर्सनालिटी Attractive नहीं लगेगी, हम लो कॉन्फिडेंस वाली पर्सनालिटी लगेंगे। तो हमको कॉन्फिडेंट अपीयर होना है, और कॉन्फिडेंट कैसे अपीयर होंगे, क्या बॉडी लैंग्वेज सीक्रेट्स हैं जिससे कि हम कॉन्फिडेंट अपीयर हों, जिससे कि हमारी पर्सनालिटी भी Attractive लगे, इससे रिलेटेड मैं नेक्स्ट वीडियो अपलोड करूंगी। अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया ना तो कर लेना, नोटिफिकेशन बेल पे भी क्लिक कर देना ताकि वो वीडियो आपसे मिस ना हो। अब इसी के साथ साथ ना हमें एक चीज़ को कंट्रोल करने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, और वो होती है हमारी टंग। तो दो एरियाज में हमें अपने टंग को कंट्रोल करना है अगर हम एक attractive woman बनना चाहते हैं। फर्स्ट है कम्युनिकेशन के टाइम पे हमको सोच समझ कर बात करनी है, थोड़ा कम बात करनी है, क्योंकि मोस्टली वुमेन की आदत होती है ज़्यादा बोलने की। मैं भी प्रैक्टिस कर रही हूँ आजकल कि मैं थोड़ा कम बोलूँ, क्योंकि जितना हम कम बोलते हैं उतनी हमारी बात को लोग इंपॉर्टेंस देते हैं और उतना ज़्यादा हमारी बात को ध्यान से सुनते हैं। तो एक तो हमको अपनी टंग को कंट्रोल में रखना है कि अननेसेसरी कुछ भी ना बोलते चले जाएं और बहुत ज़्यादा ना बोलें, और दूसरा हमें अपनी टंग के टेस्ट बड्स को कंट्रोल करना है, क्योंकि उन टेस्ट बड्स को सेटिस्फाई करने के लिए हम वो सब अननेसेसरी चीज़ें खाते रहते हैं जिनकी हमें ज़रूरत नहीं होती, हमारी बॉडी को ज़रूरत नहीं होती, जो हमको नुकसान पहुँचाती हैं, हमें अंदर से अनहेल्दी बनाती हैं। और उन्हीं टेस्ट बड्स को सेटिस्फाई करने के चक्कर में हम बहुत ज़्यादा खाते रहते हैं, ज़रूरत से ज़्यादा खाते चले जाते हैं, हमारा खुद पे कंट्रोल ही नहीं रहता बिल्कुल भी। अब हमारी बॉडी जो है वो अनहेल्दी हो जाती है। और अगर हम एक attractive woman बनना चाहते हैं ना, तो ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हम अपनी हेल्थ का ध्यान रखें, क्योंकि जितने हम हेल्दी एंड फिट होंगे ना, उतने हमारे एनर्जी लेवल्स हाई रहेंगे। जितने हमारे एनर्जी लेवल्स हाई रहेंगे उतनी ही हमारी पर्सनालिटी Attractive लगेगी। क्योंकि अगर हमें कोई ऐसे दिखती है जो बिल्कुल ही लो सा फील कर रही है, हमेशा थकी सी हुई है, तो उसके कंपैरेटिव जो बहुत फुल ऑन एनर्जी है, लाइफ से भरी हुई हमें दिखती है, तो वो ज़्यादा Attractive लगती है।
तो हमको अपनी टंग को कंट्रोल सीखना है कम्युनिकेशन के टाइम पे भी और टेस्ट बड्स को सेटिस्फाई करते हुए। और अगर आप सीरियस होना अपने इंटरनल एंड एक्सटर्नल पर्सनालिटी को ट्रांसफॉर्म करने के लिए, खुद को और बेटर बनाने के लिए, ताकि आप और ज़्यादा बेटर फील कर सको लाइफ के हर एरिया में, तो आप मेरे साथ कनेक्टेड रहो और जो भी मैं टिप्स आपके साथ शेयर करती हूँ उनको अपनी लाइफ में इंप्लीमेंट भी करो। वीडियो को लाइक करना मत भूलना अगर वीडियो पसंद आया है तो। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay blessed, stay smiling. नमस्ते।